स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, गुड इवनिंग, मैं हूं Vikrant Gupta. नीली जर्सी रहेगी, सफेद गेंद रहेगा, लेकिन 50 से 20 ओवर हो जाएंगे कल से। अब ये एक ऐसा पड़ाव जो भारत के लिए दिक्कतें साबित कर, कर सकता है, क्योंकि न्यूजीलैंड और भारत का टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है। न्यूजीलैंड ने आठ मैच खेले, भारत के खिलाफ छह जीते हैं, यानी कि भारत छह मैच हारा है। न्यूजीलैंड में भारत ने कभी टी ट्वेंटी मुकाबला नहीं जीता, न्यूजीलैंड तो भारत में आकर भी जीत गया था। तो इस लिहाज से यह फॉर्मेट का रिकॉर्ड ऐसा है कि भारत के सामने बड़ी चुनौती। लेकिन आज शिखर धवन ने कहा बुरी तरह बुरी तरह हराएंगे, बुरी तरह धोएंगे न्यूजीलैंड को। तो कल पहला टी ट्वेंटी मुकाबला है Wellington के वेस्टपैक स्टेडियम में। मदन जी साथ हैं, हरभजन सिंह भी रहेंगे। और बड़ी बात यह है कि हम न सिर्फ इस टी ट्वेंटी मुकाबले की बात करेंगे, बल्कि इन दोनों से वर्ल्ड कप के पंद्रह आज ही चुनवा देंगे। देखते हैं ना, मिड टर्म पोल होता है, ओपिनियन पोल होता है। आज अगर वर्ल्ड कप के पंद्रह चुनने हो तो उस टीम में कौन कौन हिस्सा लेंगे। लेकिन बड़ी बात यह है कि यह साल भारत के लिए अच्छा रहा है और नीले कपड़ों में भारत चाहेगा टी ट्वेंटी सीरीज भी आसानी से जीती जाए। मदन जी, आ, सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है कि आप ग्यारह मैच जीतने वाली चुनना चाहेंगे या फिर वर्ल्ड कप के लिहाज से आप दो तीन खिलाड़ियों को अभी देखना चाहते हैं वो देखना चाहेंगे?
नहीं देखिए, मैं ग्यारह वो चुनूंगा जो मैच जिता सके, क्योंकि मैच जीतना भी बड़ा ज़रूरी है। जो भी सीरीज़ आप खेलते हैं आ, आप उसमें छाप छोड़ना बड़े
मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी में आपको ट्वेंटी ट्वेंटी की छाप दिखनी चाहिए।
हाँ, दिखनी चाहिए, क्योंकि बड़ा ज़रूरी है ये। आ, आप कल वाला मैच है, क्योंकि आपने आपके जो पीछे ट्रैक रिकॉर्ड जो है इतना ज़्यादा अच्छा बनी है और आप इत, इतनी अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं, तो मेरे विचार में क्या है कि कल भी आपको मैच जीतने के लिए जाना, क्योंकि देखिए आपका जो इस वक्त दबदबा है वर्ल्ड क्रिकेट में, तो उसको भी बनाए रखना मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है। और इतनी अच्छी सीरीज़ हुई है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की जो हुई है आज ट्वेंटी ट्वेंटी, मैं नहीं चाहता कि कोई भी ऐसी टीम बने, क्योंकि इलेवन जो है वो बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि कंडीशन को देखते हुए ग्यारह क्या कौन से हमारे खेलें खेलेंगे, क्योंकि इसमें मोर और लेस वर्ल्ड कप के ही खिलाड़ी हैं, इसमें एक आधा वो तो
आपने अपनी ग्यारह चुनी क्योंकि दर्शक भी थोड़े से कंफ्यूज हैं कि पंद्रह कौन है, वो कौन से खिलाड़ी में से ग्यारह चुने जाएंगे। आपको ग्यारह आप चुन के आए हैं या मैं आपकी मदद करूं थोड़ी सी?
नहीं नहीं, ट्वेंटी ट्वेंटी के करें कल के मैच में बिल्कुल मेरे पास ग्यारह तैयार हैं, मैं आपको बता देता हूँ।
जी, कल के मैच की बताइए।
आप शिखर धवन और रोहित शर्मा, नंबर तीन में शुभमन गिल की रखिए आप, हाँ, नंबर चार पे अपना एम एस महेंद्र सिंह Dhoni आ जाएंगे।
बिल्कुल। शुभमन गिल ठीक है,
उसके बाद आप केदार यादव को रखिए और ऋषभ पंत को रखिए।
दिनेश कार्तिक नहीं, सात नंबर हार्दिक पांड्या,
नहीं, देखिए, हाँ हाँ, हार्दिक पांड्या, दो पे, दो स्पिनर,
कौन कौन?
चहल और कुलदीप।
कृणाल पांड्या?
ना ना, उसने लास्ट उसकी सीरीज ऑस्ट्रेलिया में उसने लास्ट दो मैचेस अच्छे खेले।
नहीं। और
देखिए आप आप केदार यादव को मैंने इसलिए रखा, देखिए उसको उसने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, उसको तो वहाँ का मालूम है भी गेंद वहाँ कैसे किए जाते हैं, और बैट्समैन बहुत इम्प्रोवाइजेशन उनके पास बहुत ज़बरदस्त है। बाकी आपके रह गए पे, पेसर।
और पेसर में आप भुवनेश्वर के साथ खलील अहमद के पास जाएंगे या सिद्धार्थ कौल?
आ, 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 मैं खलील के साथ आऊँगा इस मैच में।
क्योंकि वो सोच में आगे हैं।
हाँ कोच, हाँ सोच में आ गया, और उसके साथ भुवनेश्वर और अपना
शुभमन गिल को लेकिन आप खिलाएंगे नंबर तीन और ऋषभ पंत को आप कह रहे हैं नंबर पांच।
हाँ नंबर पांच पे। देखिए मैच में नंबर 150 रन 150।
पर शुभमन गिल की बजाय ऋषभ पंत को नंबर तीन, ये सोच सकते हैं आप?
देखिए ये ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट है, इसमें फ्लेक्सिबल आप हो सकते हैं, ऐसे कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है।
हो सकते हैं, पर शुभमन गिल कहीं और बैटिंग नहीं फिर कर पाएंगे,
और नहीं फिर फिर वो फिर आपको हाँ वन टू थ्री है, थ्री में देखिए ना उसको खिला के, कोई बात नहीं, आपने दो चांसेस दिए, उसने भी कुछ सीखा ही होगा यहाँ से, तो तीन पे वो।
वो वन टू थ्री ही है।
बाकी देखिए ये ऋषभ पंत का अगर तीन ओवर भी मिल जाते हैं वो कवर अप कर जाता है।
सही बात है। और ऋषभ पंत के लिए तो मौका है सुनहरा, क्योंकि ये तीन टी ट्वेंटी मुकाबले उनको मिलेंगे।
हाँ
ऋषभ पंत एक एक वो नाम है इस वक्त जो वर्ल्ड कप के लिए चल तो रहा है, फिलहाल चयनकर्ताओं की टीम मैनेजमेंट की सोच में वो आगे नहीं है, उनसे आगे दिनेश कार्तिक हैं, केदार जाधव हैं, अंबाती रायडू हैं, इनमें से एक खिलाड़ी की जगह ले सकते हैं ऋषभ पंत। अब सवाल यह है कि क्या वो इन तीन मुकाबलों का इस्तेमाल सही तरीके से कर पाएंगे। अब ये तो सही है मदन जी की वो टीम अच्छी जिसके पास तकरीबन हर सवाल का जवाब है, और कुछ सवालों का जवाब आपको न्यूजीलैंड सीरीज में मिला। चहल, मोहम्मद शमी, केदार जाधव, उसको इस्तेमाल किया अंबाती रायडू ने, केदार जाधव ने। एक दो अभी भी सवाल है। मदन जी की 11 तो आपने सुन ली कल के मैच की, वर्ल्ड कप के 15 भी आपसे अभी जानते हैं, लेकिन हरभजन सिंह के 15 वर्ल्ड कप के ये हैं। किसी तकनीकी कारण से वो लाइव नहीं जुड़ पा रहे हैं, लेकिन हरभजन ने अपने ये वर्ल्ड कप के 15 तैयार किए हैं। रोहित शर्मा, शिखर धवन, विराट कोहली, अंबाती रायडू, महेंद्र सिंह Dhoni, केदार जाधव, ऋषभ पंत उनके वर्ल्ड कप की टीम में है, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा को भी हरभजन ने अपने वर्ल्ड कप के 15 में रखा है। दरअसल उन्होंने तीनों स्पिनर्स को रखा है, भुवनेश्वर, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, ये तीन तेज गेंदबाज हो गए, कुलदीप, चहल और उमेश यादव, यानी कि चार तेज गेंदबाज उमेश, भुवनेश्वर, बुमराह और मोहम्मद शमी प्लस हार्दिक पांड्या। तीन स्पेशलिस्ट स्पिनर्स हैं, चहल, कुलदीप, जडेजा, उसके अलावा ऑलराउंडर केदार जाधव भी है। तो ये ऋषभ पंत को उन्होंने टीम में रखा है, उनकी टीम में दिनेश कार्तिक नहीं है।
बिल्कुल ठीक उन्होंने ये
लेकिन आप उमेश के साथ जाएंगे ये देखते हुए कि शायद वो सिलेक्टर्स के राडार पर फिलहाल नहीं है।
देखिए उसके नाम पे डिस्कशन ज़रूर होगा, ऐसा नहीं है कि वो ऐसा ही निकल जाएगा। पर मैं मैं भी ये बिलीव करता हूँ उसके पास ऐसा दम कम है कि आपको मैच बॉलर वो चाहिए जो आपको विकेट निकाल के दे रहे हैं, वो विकेट निकाल सकता है। पर ये हाँ उसका जरो इसका आज क्यों उसके बाद पे डिस्कशन हुई, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस जो है इतनी ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रही। कभी बहुत ही अच्छा गेंद करते हैं, कभी तो बिल्कुल ही टीम को let down कर देते हैं, वो उसमें थोड़ा सा डिस्कशन होगा। पर फिर भी मेरे को लगता है कि शायद निकल जाए। बाकी उन्होंने दिनेश कार्तिक को नहीं रखा, मैं बिल्कुल एग्री हूँ उन, उनके साथ, क्योंकि देखिए ऋषभ पंत का होना बड़ा ज़रूरी है। मैंने पहले भी कहा है कि सेलेक्टर ऐसी गलती मत करें आपके पास से। और जडेजा का मैं इसलिए खुश हूँ कि एक ऐसा प्लेयर जो इतना यूटिलिटी प्लेयर है कि वो कम फील्डिंग में, बैटिंग में, बॉलिंग में, आपके पास ऐसे ही प्लेयर होना चाहिए वर्ल्ड कप के लिए। जब भी कभी आपको ऐसा कोई इंजर हो जाता है या कुछ हो जाता है, आपको वो टीम में उसकी you know कहते हैं ना कि ऐसा ना लगे कि यार टीम खाली हो गई है। तो रविंद्र जडेजा के आने से कोई भी अगर चला जाएगा तो वो उतना ही अच्छा परफॉर्म करेगा आकर।
टीम कागज पर भी अच्छी दिखती है, टीम ने अच्छा खेला भी है, कुछ एक कमजोरियां जरूर हैं, हालांकि आखिरी मैच में आपके मध्यक्रम ने रन बनाए, लेकिन ये कमजोरी तो रहेगी। एक हिलता है गेंद तो फिर टॉप ऑर्डर भी हिल जाता है, और दूसरा ये है कि मध्यक्रम ने भले ही Wellington वनडे मैच बचाया और मैच जिताया, लेकिन ये बार बार होता नहीं है। तो ये दो चीजें हो जाएं तो बड़ी मुकम्मल टीम भारत की हो जाती है। न्यूजीलैंड की टीम को भी झटका है, हालांकि उनका घर पर टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड बड़ा अच्छा है, भारत के खिलाफ आठ में से छह टी ट्वेंटी मुकाबले वो जीते हैं हालिया, लेकिन उनकी फॉर्म खराब है। दूसरी बात यह है मार्टिन गप्टिल नहीं है, एक बड़े खिलाड़ी हैं, बड़े बल्लेबाज मार्टिन गप्टिल कल नहीं खेलेंगे, ट्रेंट बोल्ट इस टीम में नहीं है, तो ये ट्रेंट बोल्ट ही हैं जिन्होंने आखिरी दो वनडे मैचों में भारत को तंग किया था। तो इस लिहाज से न्यूजीलैंड को झटके तो लगे हैं। केन विलियमसन ने भी रन नहीं बनाए, रॉस टेलर ने भी रन नहीं बनाए, इस पर भी बहुत कुछ निर्भर करता है।
नहीं देखिए ये तो उनके दो मेन खिलाड़ी हैं। विलियमसन का क्या हुआ कि वो रन बना रहा था पर वो ऐसे शॉट्स पे आउट हो रहा है जिसके जैसे केदार यादव को आउट हुआ है डीप मिड विकेट पर, फिर एक बड़ा अच्छा उन्होंने कैच किया हार्दिक पांड्या ने, उन्होंने जब चैल को फ्लिक किया था, तो रन तो बना रहे पर तीस पैंतीस आगे निकल नहीं पा रहे।
कप्तानी का दबाव,
आप देखते हैं कि पर न्यूजीलैंड की टीम है ट्वेंटी ट्वेंटी में डेंजरस भी टीम है, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि निशम अगर वो खेल रहा है गुप्तल की जगह जगह पे, तो मैं समझता हूँ कि उसमें बड़ा दम है।
निशब तो है,
उसने चालीस पैंतालीस रन बनाए थे, बड़े ज़बरदस्त रन बनाए थे और टच में देखे।
निशाम is there, बिल्कुल, और टच में दिखे थे, और उन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज में भी रन बनाए थे। खैर फिलहाल तो एक ब्रेक है, लेकिन आ, हमेशा की तरह वो स्पोर्ट्स तक हमारा यूट्यूब चैनल फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रात आठ बजे इस पर गर्मा गर्म बहस है। आप देखिए जो 11 स्पोर्ट्स तक की टीम की है क्या आपसे मैच करती है। आपको आठ बजे के लिए इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन स्पोर्ट्स तक पर जाकर फटाफट उसे सब्सक्राइब करना पड़ेगा यूट्यूब पर, फेसबुक पर, और नोटिफिकेशन की घंटी बजानी पड़ेगी।
एक बात यह है कि आप धोनी को टॉप तीन में बैटिंग कराओ, ज्यादा से ज्यादा उनको बैटिंग मिले।
हाँ बिल्कुल, देखिए धोनी आपका एक मेन स्ट्राइकर है और आपको मैच भी जिताता है। सिचुएशन के हिसाब से आपको चल देना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं। अगर ओवर दस बार दस बारह निकल गए हैं तो आपको उसको भेजना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट है ही ऐसा। तो आप ऋषभ पंत को ऊपर कर सकते हैं और भी जो है चांसेस ले सकते हैं, पर एक्सपीरियंस खिलाड़ी अगर ऊपर जाता है तो बेटर रहता है।
और धोनी के लिए भी अच्छा है, जितना वो खेलेंगे और जितना ऊपर खेलेंगे उतना ही उनका मनोबल बढ़ता रहेगा, उतना ही वो टच में भी रहेंगे।
हाँ। नहीं, टच में रहना बड़ा ज़रूरी है। मनोबल तो उनके पास है ही है, बट टच में रहना क्रिकेट में आपको तो पता ही है कि आप दो दिन बैटिंग ना करो तो ऐसा लगता है यार गेंद लगेगा कि नहीं लगेगा।
जी। बिल्कुल।
तो ये बड़ा ज़रूरी होता है टच में रहना। मीन्स टच में रहना मीन्स बल्ले को बॉल लगता रहना चाहिए।
हालांकि वेस्टपैक स्टेडियम में आखिरी कुछ मैचों में टीमें जो चेज करती हैं वो जीतती हैं, लेकिन ये मैच भारतीय वक्त अनुसार साढ़े बारह बजे शुरू होगा, यानी कि वहां पर रात के आठ बजे होंगे। और न्यूजीलैंड में हालांकि गर्मियां हैं, मौसम थोड़ा गर्म है, Wellington में ठंडी हवाएं चलती है और ये जो मैदान है इसके ठीक पास समंदर भी है। आठ बजे रात को हवाएं ठंडी हो सकती हैं, पता नहीं तेज गेंदबाजों के लिए कंडीशंस कितनी मददगार हो, माकूल हो, वो सब भी कल अंदाजा होगा। तो ये टी ट्वेंटी का अब नया अध्याय कल शुरू होगा। शिखर धवन कहते हैं भारत आराम से जीतेगा। आपको क्या लगता है, क्या भारत आराम से जीतेगा या फिर वो जो अभेद किला बना हुआ है न्यूजीलैंड टी ट्वेंटी में वो हावी होगा? तो चक्रव्यूह तोड़ना है, कैसे तोड़ना है, यही सवाल है हमारे यूट्यूब चैनल स्पोर्ट्स तक पर रात आठ बजे। फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी बजा दीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी दिलचस्प कहानियां भी आपको मिलेंगी। और एक फायदा यह भी है कि कल मैच की लगातार कवरेज आपको स्पोर्ट्स तक और आज तक दोनों पर मिलनी है।